हाँ तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Rajasthan Royal versus Kolkata Knight Riders के बीच खेले जाने वाले नेक्स्ट आईपीएल मुकाबले के बारे में, जो कि खेला जाने वाला है 16 अप्रैल को शाम को साढ़े सात बजे से। मुकाबला कहाँ होगा? मुकाबला होगा ईडन गार्डन्स कोलकाता के ग्राउंड पर। तो क्या प्लेइंग इलेवन दोनों टीमों की उतर सकती है, कौन से बदलाव आपको देखने को मिल सकते हैं, बहुत सारी इंफॉर्मेशन मैं इस वीडियो में देने वाला हूँ, तो प्लीज वीडियो के साथ बने रहिएगा। उससे पहले फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमें टेलीग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो टेलीग्राम पर रोजाना आपको फ्री एंट्री मिलती है। मेरी विनिंग वहां पर मैं आपको बताता हूँ, कॉन्टेस्ट वगैरह मैं बताता हूँ। टेलीग्राम हमारा बिल्कुल फ्री है। Final team, final update, grand league की टीम आपको टेलीग्राम पर ही मिलती है। लिंक टेलीग्राम की वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, जल्दी से जाकर फॉलो कर लीजिएगा। चलिए बात कर लेते हैं यहाँ के पिच रिपोर्ट के बारे में। तो आप देख सकते हो टोटल जो अभी तक यहाँ पर मुकाबले खेले गए हैं टी ट्वेंटी के, वो खेले गए हैं 88 मुकाबले। उसमें पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने सैंतीस मुकाबले जीते हैं, तो बाद में बल्लेबाजी करने वाली टीम को ज़्यादा फायदा मिला है। इक्यावन मुकाबले बाद में बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीते हैं। स्कोरिंग पैटर्न की बात करूं, डेढ़ सौ से कम यहां पर सत्ताईस बार स्कोर देखने को मिला है। डेढ़ सौ से एक सौ उनसत्तर के बीच में उन्नीस बार स्कोर देखने को मिला है। एक सौ सत्तर से एक सौ उन्नबे के बीच में सत्ताईस बार स्कोर देखने को मिला है और एक सौ नब्बे से ऊपर पंद्रह बार स्कोर देखने को मिला है। तो जाहिर सी बात है पूरी तरह से बल्लेबाजी यहाँ पर विकेट नजर आ रहा है। पिछले कुछ मुकाबलों की मैं बात करूं तो एक सौ इकसठ, एक सौ बासठ, दो सौ आठ, दो सौ चार, एक सौ छिहत्तर, एक सौ पिचहत्तर, एक सौ उनपचास और एक सौ इक्यावन। तो आप देखोगे दो जो स्कोर बने हैं वो बैलेंस बने हैं, दो स्कोर बने हैं हाई बने हैं। तो कहने का मतलब एक न्यूट्रल विकेट है, लेकिन बल्लेबाजी यहां पर अच्छी हो सकती है। लास्ट के चार टी ट्वेंटीज में पेसर ने यहां पर सत्ताईस विकेट निकाले हैं, जबकि स्पिनरों ने सत्रह विकेट निकाले। मतलब स्पिनरों के लिए भी अच्छी मदद है इस ग्राउंड पर। ओवरऑल देखा जाए तो एवरेज स्कोर की बात करूं तो डेढ़ सौ से एक सौ सत्तर के बीच में यहां का एवरेज स्कोर रहता है। हाईएस्ट दो सौ पैंतीस बना है, उनपचास यहां पर लोवेस्ट बना है। अगर हम बात करें यहां पर हेड टू हेड रिकॉर्ड्स के बारे में, तो दोनों टीमों के बीच में अभी तक अट्ठाईस मुकाबले हुए हैं, जिसमें चौदह मुकाबले केकेआर की टीम ने तो तेरह मुकाबले राजस्थान की टीम ने जीते हैं। एक मुकाबला टाई वगैरह हुआ था। पिछले पांच मुकाबलों की बात करूं तो चार मुकाबले कोलकाता जीत कर आ रही है और चार ही मुकाबले राजस्थान की टीम, मतलब कड़ी टक्कर का मुकाबला हमें ये देखने को मिल सकता है। बात कर लेते हैं पिछले कुछ मुकाबलों में किस तरह के गेंदबाज ने कितने विकेट लिए थे। तो जो लास्ट को चौदह अप्रैल का जो मुकाबला खेला गया था उसमें देखो एक सौ इकसठ और एक सौ बासठ रन बने थे, जिसमें पेसर ने सात विकेट लिए जबकि स्पिनरों को सिर्फ दो ही विकेट मिले थे। फिर तेईस मार्च को जो मुकाबला था दो सौ आठ दो सौ चार वाला, जिसमें पेसर ने नौ विकेट लिए थे, स्पिनरों ने सिर्फ चार ही विकेट निकाले थे। फिर ग्यारह मई दो हज़ार तेईस को जो मुकाबला था एक सौ उनपचास एक सौ इक्यावन वाला, जिसमें पेसर ने चार तो स्पिनरों ने भी चार विकेट निकाले थे। फिर बीस मई दो हज़ार तेईस को जो मुकाबला हुआ था जिसमें एक सौ छिहत्तर एक सौ पिचहत्तर बने थे, उसमें पेसर ने सात तो स्पिनरों ने भी सात विकेट, मतलब पेसर के लिए तो मदद है ही, लेकिन स्पिनरों के लिए भी अच्छी मदद यहां पर देखने को मिल सकती है।
अब आप देखोगे लास्ट के चार टी ट्वेंटीज में किस तरह के गेंदबाज ने ज़्यादा विकेट लिए, तो आप देखोगे राइट आर्म फास्ट ने चार विकेट लिए, जबकि राइट आर्म फास्ट मीडियम ने मीडियम फास्ट ने दस विकेट लिए हैं। राइट आर्म मीडियम ने तीन विकेट लिए हैं, जबकि लेफ्ट आर्म फास्ट ने दस विकेट निकाले हैं। बाकी इधर आप देखो तो लेग ब्रेक ने भी ग्यारह विकेट निकाले हैं, मतलब स्पिनरों के लिए भी अच्छी मदद यहां पर देखने को मिली है। केकेआर की कौन सी प्लेइंग इलेवन इस मैच में हमें देखने को मिल सकती है, तो भैया फिलिप साल्ट बहुत बेहतरीन लय में है, सुनील नारायण अच्छा काम कर रहे हैं, वेंकटेश अय्यर को लेकर थोड़ा सा कंफ्यूजन है इनके बल्लेबाजी क्रम को लेकर, फिर श्रेयस अय्यर है, रिंकू सिंह है, Ramandeep Singh, Andre Russell, Mitchell Starc, Vaibhav Arora, Varun Chakravarthy और हर्षित राणा। तो एक परफेक्ट प्लेइंग इलेवन नजर आती है, वो आती है केकेआर की। अगर हम बात करें यहाँ पर इंपैक्ट प्लेयर में कौन सा प्लेयर आ सकता है, तो भैया ए रघुवंशी हो सकता है ये प्लेइंग इलेवन में खेले, हो सकता है ये इंपैक्ट प्लेयर में खेले। फिर हम बात कर लेते हैं यहाँ से कोलकाता की। अगर हम कुछ प्लेयर के स्टेट्स देखें तो आप देखोगे आईपीएल 2024 में फिलिप साल्ट ने पांच मैचों में एक सौ इक्यानवे रन बनाए हैं 48 की एवरेज से। नतीजा आप देखो लास्ट मैच में 89 रन की नाबाद पारी खेली थी, उससे पहले ये जीरो पर गए थे, लेकिन उससे पहले 18, 30 और चौपन रन की पारी भी ये खेल कर आ रहे हैं। तो ग्रैंड लीग में कप्तान उपकप्तान तक आप बनाकर इस प्लेयर को चल सकते हैं। हेड टू हेड नहीं खेले हैं, लेकिन इस ग्राउंड पर दो मैच खेले हैं जिसमें एक सौ तैंतालीस रन इन्होंने बनाए हैं। बाकी फर्स्ट इनिंग सेकंड इनिंग का रिकॉर्ड भी आप देख सकते हो, ज़्यादा मैच नहीं है तो मैं हाईलाइट नहीं कर रहा हूँ। सुनील नारायण की बात करें, पाँच मैचों में एक सौ सड़सठ रन और पाँच विकेट निकाल कर आ रहे हैं। हेड टू हेड के अठारह मुकाबलों में एक सौ अड़तालीस रन, बारह विकेट निकाल कर आ रहे हैं। इस ग्राउंड पर चौपन मुकाबलों में तीन सौ चौवन रन बनाए हैं, वो भी चौ और चौंसठ विकेट ये निकाल कर आ रहे हैं चौपन मैचों में ही, तो बहुत बड़ी बात होती है। बाकी सुनील नारायण लास्ट मैच में एक विकेट लिया था, छह रन बनाए थे, फिर सत्ताईस रन एक विकेट, पिचासी रन एक विकेट, सैंतालीस रन एक विकेट, दो रन एक विकेट, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं सुनील नारायण। अब आप जैसे फर्स्ट इनिंग सेकंड इनिंग आपको कैसे देखना है मैं बता देता हूँ। जो अठारह मुकाबले हेड टू हेड के हुए हैं, उन अठारह में से ग्यारह इनिंग में पहली बार इनकी बल्लेबाजी आई थी, जिसमें बयालीस रन इन्होंने बनाए हैं, जबकि नौ विकेट इन्होंने निकाले भी है। सेकंड इनिंग में ये हेड टू हेड का रिकॉर्ड बता रहा हूँ, इस आईपीएल के नहीं, सात बार इनकी बाद में बल्लेबाजी आई थी जिसमें एक सौ छह रन बनाए थे, और जब बाद में गेंदबाजी आई थी इनकी तो इन्होंने तीन विकेट निकाले थे। ये चीज़ें भी आप नोट करके चल सकते हैं। वेंकटेश अय्यर की बात करूं तो इस सीजन में तो अभी तक कोई बड़ा स्कोर इनके बल्ले से नहीं निकला है, हालांकि बल्लेबाजी क्रम ही इनका फिक्स नहीं रहा है। श्रेयस अय्यर अड़तीस रन की पारी लास्ट मुकाबले में, उससे पहले चौंतीस, फिर अठारह, उनचालीस और जीरो, पांच मैचों में एक सौ उनतीस रन बनाकर आ रहे हैं तैंतालीस की एवरेज से। फिर हम देखेंगे रिंकू सिंह के बारे में, तो भैया रिंकू सिंह आप देखो पांच मैचों में सिर्फ तिरसठ रन है इनके नाम, कोई भी बड़ा स्कोर नहीं आया है। फिर हम देखेंगे यहाँ से रमनदीप सिंह, इनको भी ज़्यादा मौके नहीं मिले हैं क्योंकि टॉप ऑर्डर ही बहुत अच्छा काम कर रहा है। अगर ओवर कम होते हैं तो प्रमोट किया जा सकता है आंद्रे रसेल को बल्लेबाजी में। बाकी गेंदबाजी से एक विकेट लिया था लास्ट मुकाबले में, उससे पहले विकेट नहीं मिला, उससे पहले एक विकेट लिया और इकतालीस रन भी बनाए, उससे पहले दो विकेट लिए, उससे पहले चौंसठ रन प्लस दो विकेट। तो पाँच मैचों में छः विकेट तो लिए हैं, लेकिन एक सौ पंद्रह रन भी इन्होंने बनाए हैं। बल्लेबाजी क्रम इनका थोड़ा नीचे रहता है। मिचेल स्टार्क पांच मैचों में पांच विकेट निकाले हैं और लास्ट मैच में ही तीन विकेट इन्होंने लिए हैं। पिछले दो तीन मुकाबलों से ठीक ठाक काम किया है, बाकी स्टार्टिंग में तो इन्हें विकेट नहीं मिल रहे थे। वैभव अरोरा तीन मैचों में छह विकेट निकाल कर आ रहे हैं, एक विकेट, दो विकेट और तीन विकेट। बहुत अच्छा काम देखने को मिला है वैभव अरोरा की तरफ से। वरुण चक्रवर्ती पांच मैचों में सिर्फ पांच ही विकेट लिए हैं अभी तक। फिर आप देखोगे हर्षित राणा चार मैचों में पांच विकेट इन्होंने निकाले हैं, लास्ट मैच में विकेट नहीं मिला, उससे पहले नहीं खेले, उससे पहले दो विकेट, उससे पहले तीन विकेट और एक विकेट इन्होंने लिया था। ये रघुवंशी हो सकता है इस मैच में इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर खेले, प्लेइंग इलेवन में भी खेल सकते हैं। चार मैचों में पिचासी रन इन्होंने बनाए हैं, सात, चौबीस और चौपन रन की पारी शामिल है। बात कर लेते हैं कुछ बेंच प्लेयर्स के बारे में। तो बेंच प्लेयर इनमें से अगर कोई प्लेयर खेलता है तो आप देख सकते हो। टॉस के बाद हम देखेंगे स्टार्टिंग के ओवरों में मिचेल स्टार्क, वैभव अरोरा और हर्षित राणा गेंदबाजी करते हुए नजर आ सकते हैं। लास्ट के ओवरों में सुनील नारायण, वरुण चक्रवर्ती, हर्षित राणा, वैभव अरोरा और मिचेल स्टार्क जैसे गेंदबाज गेंदबाजी करते हुए नजर आ सकते हैं। कुछ प्लेयर बैटल भी हैं जिसमें आप देखोगे सुनील नारायण को ट्रेंट बोल्ट ने बारह गेंदों पर बीस रन देकर दो बार आउट किया। जिस तरह की क्लासिक पारियां खेल रहे हैं सुनील नारायण, बल्ले की बात कर रहा हूं, ओपनिंग कर रहे हैं रिसेंटली, उनके सामने ट्रेंट बोल्ट जैसे गेंदबाज होंगे जो कि नहीं चलने देते हैं सुनील नारायण को। फिर हम देखेंगे यहां से युजवेंद्र चहल ने वेंकटेश अय्यर को उन्नीस गेंदों पर चौंतीस रन देकर दो बार आउट किया है। आवेश खान ने चौबीस गेंदों पर पैंतीस रन देकर दो बार आउट किया है आंद्रे रसेल को। ट्रेंट बोल्ट ने बीस गेंदों पर इकतालीस रन देकर दो बार आउट किया है। युजवेंद्र चहल ने इकतालीस गेंदों पर इक्यासी रन देकर एक बार आउट किया है आंद्रे रसेल को। फिर हम बात करते हैं राजस्थान की टीम से। तो भैया राजस्थान की टीम से यशस्वी जायसवाल लास्ट मैच में इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर खेले थे। फिर जोस बटलर भी लास्ट मुकाबले में नहीं थे, इनकी जगह दूसरे प्लेयर खेले थे, वो मैं आगे आपको बताने वाला हूं, लेकिन हाई चांस है इस मैच में खेलते हुए नजर आ सकते हैं। फिर संजू सैमसंग है, रियान पराग, हेटमायर, डी जुरेल, टी कोटियन जो कि ओपनिंग की थी इन्होंने जोस बटलर की जगह लास्ट मुकाबले में, हो सकता है इस मैच में इन्हें बाहर का रास्ता दिखा दिया जाए। फिर केशव महाराज, युजवेंद्र चहल, ट्रेंट बोल्ट और आवेश खान। अब क्या चेंजेस आपको देखने को मिल सकते हैं, एक बार मैं थोड़ा क्लियर कर लेता हूं।
फ्रेंड्स, यहां पर मैंने गलती से ओवरसीज प्लेयर में एक नाम ज्यादा लिख दिया है, वो लिख दिया है टी क्वेश्चन का। फ्रेंड्स, यहां पर कुलदीप सेन का नाम है, तो मान के चलिए गेंदबाज कुलदीप सेन को ही मान के चलिएगा। कुलदीप सेन हो गए, ट्रेंट बोल्ट हो गए, आवेश खान हो गए और युजवेंद्र चहल और केशव महाराज। तो ये टी क्वेश्चन नहीं खेलेंगे, इनकी जगह कुलदीप सेन प्लेइंग इलेवन में खेल सकते हैं। फिर फ्रेंड्स बात कर लेते हैं इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर कौन सा प्लेयर आ सकता है। जैसा कि मैंने अभी बताया कुलदीप सेन को प्लेइंग इलेवन में मौका मिल सकता है। अब बात कर लेते हैं यहाँ से आईपीएल में अभी तक यशस्वी जायसवाल ने छह मैचों में 102 रन ही बनाए हैं, वो भी 17 की एवरेज से। जोस बटलर पांच मैचों में एक रन 36 की एवरेज से, जिसमें एक शतक है, बाकी पूरी तरह से ये फ्लॉप रहे हैं। फिर हम बात कर लेते हैं यहाँ से संजू सैमसन बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, छह मैचों में दो रन छियासठ की एवरेज से। रियान पराग छह मैचों में दो रन इकहत्तर की एवरेज से। अब इन दोनों को आप स्पेशली कप्तान उपकप्तान जरूर बना दीजिएगा अपनी एक टीम में, बहुत अच्छी लाइन में है दोनों। फिर हेटमायर की बात करें तो हेटमायर हालांकि लंबे समय से फ्लॉप चल रहे थे, इस सीजन में भी अच्छा काम नहीं है, लेकिन हाँ नाबाद आप देखो काफ़ी बार ये रहे हैं। डी जुरेल अभी तक ज़्यादा मौके नहीं मिले क्योंकि टॉप ऑर्डर बहुत स्ट्रॉन्ग है राजस्थान का। फिर यहाँ पर मैं टी क्वेश्चन की बात नहीं करूंगा, लास्ट में भी हालांकि चौबीस रन बनाए थे इन्होंने, लेकिन बटलर खेलेंगे तो मेरे हिसाब से ये बाहर हो जाएंगे। फिर केशव महाराज लास्ट मैच में दो विकेट ये लेकर गए थे, इससे पहले इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर एक मैच में खेले थे। युजवेंद्र चहल छह मैचों में ग्यारह विकेट इन्होंने निकाले हैं, जिसमें एक विकेट, दो विकेट, दो विकेट, तीन विकेट और दो विकेट ये लेकर आ रहे हैं। ट्रेंट बोल्ट छह मैचों में छह विकेट मिले हैं। आप देखो कहाँ युजवेंद्र चहल ग्यारह विकेट और कहाँ बोल्ट सिर्फ छह विकेट। अब इसका रीजन क्या है, इनसे डेथ ओवर में गेंदबाजी नहीं कर, इनके ओवर पड़े होते हैं फिर भी इनसे डेथ ओवर में गेंदबाजी ना कराकर आवेश खान को ओवर दिया जाता है, तो उसी का रीजन इनको विकेट कम मिल रहे हैं और इनसे ओवर भी थोड़े कम ही करवाए जा रहे हैं। आवेश खान छह मैचों में पांच विकेट इन्होंने निकाले हैं। कुलदीप सेन मुझे तो लग रहा है प्लेइंग इलेवन में ही खेलेंगे ये, हो सकता है इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर खेल जाए, नोट कर लो, दो मैचों में चार विकेट निकाल कर ये आ रहे हैं। बेंच प्लेयर में कुछ नाम है, टॉस के बाद अगर इनमें से कोई खेलेगा तो मैं आपको बताऊंगा टेलीग्राम पर। अब बात कर लेते हैं स्टार्टिंग और लास्ट ओवर में कौन गेंदबाजी कर सकता है। ट्रेंट बोल्ट, कुलदीप सेन और आवेश खान स्टार्टिंग के ओवरों में गेंदबाजी करते हुए नजर आ सकते हैं। कुलदीप सेन अगर इंपैक्ट प्लेयर में हो तो भी मान के चलिएगा वो गेंदबाजी करने आ सकते हैं। फिर लास्ट ओवर में आप देखो युजवेंद्र चहल, कुलदीप सेन, आवेश खान और ट्रेंट बोल्ट गेंदबाजी करने आ सकते हैं। कुछ प्लेयर बैटल भी हैं जिसमें आप देखोगे जोस बटलर को आंद्रे रसेल ने 18 गेंदों पर 32 रन देकर दो बार आउट किया है, जबकि सुनील नारायण ने उन 70 गेंदों पर सिर्फ तिरासी रन दिए हैं। जिस तरह का ये प्लेयर है उसके अकॉर्डिंग तो बहुत कम रन है और दो बार ये आउट भी कर चुके हैं। वरुण चक्रवर्ती ने 13 गेंदों पर 28 रन देकर दो बार आउट किया, मतलब स्पिनरों के सामने ये नहीं चल पा रहे हैं, इन स्पिनरों के सामने।
फिर रियान पराग, सुनील नारायण ने 11 गेंद पर 10 रन देकर एक बार आउट किया है और आंद्रे रसेल ने 6 गेंदों पर 12 रन देकर एक बार इनको आउट किया है। एक प्लेयर बैटल ये बहुत अच्छा नजर आया। सुनील नारायण ने संजू सैमसन को बयासी गेंदों पर सिर्फ छियासठ रन बनाने दिए हैं और तीन बार आउट किया है, जबकि आंद्रे रसेल ने रन डबल दिए हैं, लगभग डबल दिए हैं, उन्नीस गेंदों पर बत्तीस रन और दो बार इनको आउट किया है। मतलब रसेल और सुनील नारायण भारी पड़े हैं संजू सैमसन पर। बात कर लेते हैं यहां से दोस्तों फ्री एंट्री के लिए, फाइनल अपडेट के लिए, ग्रैंड लीग की टीम के लिए आप हमें टेलीग्राम पर फॉलो कीजिए, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में। चलिए मेरी टीम देख लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं विकेट कीपर सेक्शन में। तो मैंने फिलिप साल्ट को लिया है, जोस बटलर को लिया है और संजू सैमसन को लिया है। तीनों बेहतरीन प्लेयर है। जोस बटलर हालांकि लास्ट मैच में नहीं थे, लेकिन हाँ हाई चांस है इस मैच में खेलने के स्टार्टिंग प्लेइंग इलेवन में, तो मैंने अपनी टीम में जगह दी, नहीं खेलेंगे तो चेंज कर लेंगे। तो फिलहाल फिलिप साल्ट, बटलर और संजू सैमसन को मैंने लिया है। बल्लेबाज मैंने दो ही लिए हैं, एक तो यशस्वी जायसवाल, दूसरा मैंने लिया है श्रेयस अय्यर को। फिर तीन में ऑलराउंडर लेकर चलूंगा, आंद्रे रसेल, सुनील नारायण और रियान पराग को। गेंदबाज भी मैंने तीन ही लिए हैं, जिसमें ट्रेंट बोल्ट, युजवेंद्र चहल। अब मिचेल स्टार्क को मैंने लिया है, लेकिन राजस्थान की पहले गेंदबाजी होगी तो मैं मिचेल स्टार्क की जगह कुलदीप सेन को अपनी टीम में लेकर चल सकता हूं। कप्तान उप कप्तान देख लेते हैं। अब फ्रेंड्स मेरे जो कप्तान होंगे वो होंगे सुनील नारायण, उप कप्तान होंगे मेरे होंगे संजू सैमसन। चलिए टीम का प्रीव्यू देखते हैं और ग्रैंड लीग पिक भी बता देता हूं साथ ही साथ। दोस्तों मेरी जो टीम है कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिलेगी। उससे पहले मैं ग्रैंड लीग प्लेयर्स आपको बता देता हूँ। केकेआर की टीम से कौन से वो प्लेयर हैं जो कि आपके लिए ग्रैंड लीग पिक बन सकते हैं। उसमें सबसे पहला नाम आता है वेंकटेश अय्यर, जो कि अभी तक लोग अवॉइड कर कर चल रहे हैं, उनका बल्लेबाजी क्रम भी फिक्स नहीं है। फिर हम बात कर लेते हैं वरुण चक्रवर्ती और हर्षित राणा, टीम के मेन गेंदबाज है। अगर केकेआर का ये दिन होता है और वेंकटेश अय्यर टॉप ऑर्डर पर बल्लेबाजी करने आ जाते हैं या फिर इन्हें जल्दी भेज दिया जाता है, तो मान के चलिए ये तीनों प्लेयर आपको ग्रैंड लीग तक वोन करवा कर चल सकते हैं। फिर राजस्थान की टीम से अगर मैं बात करूँ तो भैया डी जुरेल, कुलदीप सेन और यहाँ पर मैं नाम काट देता हूँ, यहाँ पर है आवेश खान। तो आवेश खान, कुलदीप सेन और डी जुरेल, ये राजस्थान के ग्रैंड लीग पिक है। ये प्लेयर आपको ग्रैंड लीग तक वोन करवा कर चल सकते हैं। सेफ कप्तान कप्तान की अगर मैं बात करूं तो भैया सुनील नारायण, संजू सैमसन और रियान पराग, ये तीन बहुत अच्छे ऑप्शन है कप्तान और कप्तान के लिए। बाकी आप रसल को भी बनाकर चल सकते हैं। टीम देख लेते हैं, Jos Buttler, Sanju Samson, Philip Salt, Shreyas Iyer, Yashasvi Jaiswal, Sunil Narine, Andre Russell, Riyan Parag, Yuzvendra Chahal, Trent Boult और मिचेल स्टार्क। राजस्थान की पहले गेंदबाजी होगी तो इनको न लेकर मैं कुलदीप सेन को अपनी टीम में लेकर चलूंगा। बाकी फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम पर फॉलो कीजिए, टेलीग्राम की लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में। Thank you very much.